कैसे हो? मैं उम्मीद करता हूँ एकदम मस्त होंगे, मजे में होंगे। हाँ, टेंशन भी चली रही होगी कि आर्टिकलशिप कहाँ ढूंढे, कहाँ। आ, काफी जनों का आता है कि यार हम अच्छा बैकग्राउंड होने के बाद मेरे इंटर में भी अच्छे मार्क्स हैं, मैं रेगुलर कॉलेज से हूँ, स्टिल मेरे को आर्टिकलशिप नहीं मिल पा रही है। यार देखो, हर चीज़ के लिए खुद को ब्लेम करना काफ़ी गलत होता है कि यार आर्टिकलशिप नहीं मिल पा रही है तो मेरे अंदर ही कमी होगी, मेरे पास रेफरेंस नहीं है। बहुत ज़्यादा जने होते हैं जिनके पास रेफरेंस नहीं होती, स्टिल वो अच्छी जगह प्लेस हो जाते हैं। कुछ चीज़ें डेस्टिनी की मान के आप छोड़ सकते हैं। ऐसा नहीं होता कि अगर आपको वो चीज़ नहीं मिलती आप वो चीज़ नहीं देखेंगे। मेरा इस वीडियो का मोटिव है CA FINAL अटेम्प्ट के लिए। होता क्या है, जब तक देखो हम फाइनल के लिए कब एलिजिबल होंगे, जब हमारी आर्टिकलशिप कंप्लीट हो जाएगी। आर्टिकलशिप कब कंप्लीट होगी? जब हम आर्टिकलशिप को स्टार्ट करेंगे। तो लास्ट डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन, जैसे अभी हमारा लास्ट डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन अप्रैल का नियर आ रहा है, आज ट्वेंटी एट तो हो चुकी है, ट्वेंटी नाइन थर्टी। तो इस केसेस में आपको काफ़ी कॉन्सिक्वेंसेज हो सकते हैं। आप एक चीज़ को मत सोचिए कि आपने बिग, Big4 या Top 10 के इंस्पिरेशन को लेके अपनी आर्टिकलशिप स्टार्ट करी, वो आपकी इंस्पिरेशन नहीं थी। आपका डिजायर था कि मेरे को सीए कंप्लीट करना है, एक मेरा आर्टिकलशिप सीए जर्नी का पार्ट है। अभी आपको आर्टिकलशिप नहीं मिलती तो यार आप स्टार्ट कर लीजिए, Big4 नहीं तो आप Top 10 नहीं तो टॉप 20। अगर आपके घर के पास कोई फर्म है वहां लग जाइए। क्या वहां कोई सीए नहीं है क्या काम? या CA Firm में स-, अपना, हमारा मेन मोटिव क्या है आर्टिकलशिप से, कि मैं अपने वर्किंग सीखूं, एक्सपोजर लूँ, अच्छा कम्युनिकेशन स्किल्स को बिल्ड करूं। देखो कम्युनिकेशन स्किल्स ऐसा नहीं है कि टॉप फर्म में भी वो जाके आपके, अ, कोई आपके बड़ी रख देंगे कि आप बै-, आप काम भी कर रहे हैं, आपके साथ कोई पर्सन बैठा है वो आपको सिखा रहे हैं, नहीं, वहां भी हमें खुद को ही डेवलप करना पड़ता है। देखो मेरे को Top 10 का अच्छा अंदाजा, कि ऐसा नहीं होता कि जैसे आप यहाँ बैठे हैं, साइड में आपका कोई बैठा है, यहाँ पे कोई भूत बैठा है, वो मेरे को, मैं यहाँ पे लैपटॉप में काम कर रहा हूँ, अच्छा ये वो ये सारा काम करके फिर यहाँ में से बैठे हैं, अच्छा कि वो मेरे को मल्टीपल लैंग्वेज सिखा रहा है। नहीं, ऐसा नहीं होता कि यार हमें सब चीज़ें खुद से करनी पड़ती है। और एट द एंड आप अपना ये देखिए यार, अगर आप रजिस्टर नहीं करते हैं तो इसमें क्या दिक्कत आती है, हमारा सीए का अटेम्प्ट लेट हो जाएगा। और सीए का लेट अटेम्प्ट होना ये काफ़ी दिक्कत वाली बात होती है, क्योंकि जैसे अभी मोस्टली अगर इस वीडियो के बाद कुछ जने को बताना कि कई जने क्या होता है कि कुछ सोचते हैं कि यार मैं ट-, अ, इंटर का टाइम होता है बहुत ज़्यादा, क्या मैं इस बार पेपर नहीं देता या देती, बट, अ, अगली बार मैं अच्छा स्कोर कर दूँ, कर लूँगा या कर लूँगी, बट उसका क्या होता है अगली बार अच्छा स्कोर भी नहीं आ पाता और फिर रिग्रेट होता है बहुत बार कि यार मैंने पिछली बार एग्जाम फॉर्म क्यों नहीं भरा। ऐसे ही अब आर्टिकलशिप ना रजिस्टर करके उसके भी बहुत कॉन्सिक्वेंसेज आ जाएंगे आपको फ्यूचर में, आपकी फैमिली को बहुत सफर करना पड़ सकता है। देखो अगर आप रिच फैमिली से देन अदर केसेस है, अगर आप मीडियम फैमिली से या कोई लोअर इनकम ग्रुप से हैं तो वहाँ पे आपको पता ही है कि यार छः महीने हमारे लिए कितना होता है, हर दिन निकालना बहुत मुश्किल होता है, टफ फेस होता है। हमें यह है कि जितनी जल्दी हम सीए बनेंगे उतनी अर्निंग्स हम करेंगे ताकि हम अपनी फैमिली को अच्छे से सपोर्ट कर पाएँ। बट अब अगर हम Big4 की जिद लेके बैठे रहेंगे कि यार Big4 हायर नहीं कर रहा तो मैं आर्टिकलशिप स्टार्ट नहीं करूँगा करूँगी, वो चीज़ गलत है।
एक्सपोजर पे ध्यान रखिए, जरूरी नहीं कि Big4 में जाके एक्सपोजर मिलेगा ही मिलेगा। हंड्रेड परसेंट बच्चे जाते हैं, हंड्रेड के हंड्रेड स्कोर नहीं कर पाते अच्छा एक्सपोजर। वो एक्स वाई जेड रीजन होता है, कुछ उनके अंदर कमी होती है, कुछ कई बार टीम्स के ऊपर प्रोजेक्ट्स की बात हो जाती है कि कोई उसी टाइम प्रोजेक्ट अच्छे नहीं है, या X Y Z reason. But और कई जगह आज कुछ फर्म्स में क्या आता है लिखा हुआ एलुमनाई ऑफ Big4, यार उसके अंदर Big4 के पार्टनर्स है ना जिन्होंने काम किया है, तो आप उनके फर्म्स को देख सकते हैं। brand name, अगर आपके पास स्किल्स हैं, अच्छी सब चीज़ें हैं, अगर आपकी डेस्टिनी में लिखा है कि आप जाओगे तो आपको कोई नहीं रोक सकता। एक बार आप स्टार्ट कर लीजिए, transfer cases भी एक्सेप्ट हो जाते हैं मोस्टली टाइम, तो ऐसा नहीं है। ईवाई में मोस्टली transfer cases देखने को मिल जाएंगे आपको, आप LinkedIn पे चेक कर सकते हैं। तो मेरा मानना ये है कि आप अपना प्लीज़ फैमिली का कंडीशंस को देखिए, आप अपनी जिद को छोड़िए, रोने की कोई भी बात नहीं है। अगर रोने का देखो, रोने का रो के मिल क्या जाएगा। और दूसरी बात, अगर आप कि भाई Stipend का, Stipend देखो mid size में या स्मॉल साइज में मोस्टली सब जगह एक जैसा ही चलता है। और यार देखो दो तीन हजार रुपये में ये नहीं आपका ताजमहल खड़ा हो जाएगा, थोड़े बहुत होते हैं, अप डाउन्स होते हैं, वो सेटल हो जाएंगे आपके फ्यूचर में। वो तब सेटल होंगे जब आपके अंदर लगन है। और CA Firm को ज्वाइन करने के बाद आपको मल्टीपल बेनिफिट्स लगेंगे। पहला क्या होता है, CA Firm में जाने के बाद आपको टाइम आपको खुद मैनेज करना पड़ता है कि आपका टाइम कैसे है, सब चीज़ें कैसे हैं। सेकंड, नेटवर्किंग आपको खुद बनानी पड़ती है। अब कई बार क्या होता है, कुछ बंदे सीए कर लेते हैं, बाद में सीए उनकी बॉन्डिंग इतनी अच्छी बन जाती है, वो पार्टनरशिप पार्टनर्स बन जाते हैं। तो यार आपने उस फर्म में अच्छे तरीके से काम किया होगा, सब क्या होगा, आप प्रैक्टिस में इन्वॉल्व हो सकते हैं। दूसरा बेनिफिट क्या है अगर आप CA Firm में करेंगे कि आपको एक डाइवर्स एक्सपोजर आ जाएगा। आप इनकम टैक्स में भी काम कर लेंगे, जीएसटी में भी कर लेंगे, अकाउंट्स में भी कर लेंगे, फाइनेंस का भी काम मिल जाता है, ऑडिट का भी मिल जाता है। अगर आप एक साल कुछ काम करते हैं, आपको पता चल जाएगा मेरे को क्या फील्ड करनी है, फिर आप एक साल के लिए इंडस्ट्रियल अप्लाई कर सकते हैं। अब इसके ऊपर बैक क्वेश्चन आता है कि इंडस्ट्रियल के लिए कुछ सीए फर्म्स मना कर देती हैं कि भाई इंडस्ट्रियल नहीं जाना, क्योंकि उनका मानना ये होता है कि आप पहले साल हमने बिल्ड किया है बंदे को, सेकंड ईयर में आउटपुट लेने का टाइम होता है। या देखो अगर आप CA Firm में आप बाद में ट्राई करते हैं, वो आपकी गलती है। अगर आप कहीं भी लग रहे हैं CA Firm में बात कर रहे हैं, तो आप क्लियरली बोल दीजिए सर मेरा आगे इंडस्ट्रियल का वो हो सकता है कि मेरे को जाने का प्लान, तो प्लीज़ आप इसको कंसिडर कर लीजिए। और ऐसा नहीं है कि मेरे को यहाँ एक्सपोजर अच्छा मिलेगा या जो भी सिचुएशन होगी, बट मेरा इंडस्ट्री का मन है। आप दस में जगह ये बात बोलोगे तो आठ मना कर देंगे, स्टिल दो जने आपको एक्सेप्ट कर लेंगे, चांसेस होते हैं, बहुत हाई चांसेस होते हैं। बट हम इतने आलस से भरपूर हैं कि जब तक बंदा सामने वाला हमें ऑफर नहीं करेगा, आओ महाराज जी बैठो, आप इंडस्ट्रियल में भी चले जाना, आप हमारे पास आ जाइए, वो चीज़ से बाहर आना पड़ेगा, सेफर जोन से, हमारे कंफर्ट जोन से। क्योंकि अब ये ऐसी जर्नी है, अभी तक क्या था, हमारे पापा या मम्मी हाथ पकड़ते थे, चलो बेटा अभी स्कूल में जाओ, ये क्लास है, फिर हम one two three four ten twelfth B com, जब जो जितनी भी आपकी हायर एजुकेशन है। अब इसके बाद क्या हो चुका है, अब आप सीए फाउंडेशन में आए, इंटर में आए, आपने देखा होगा कि हमारे पास कुछ सपोर्ट नहीं होता।
अब भी ऑनलाइन क्लासेस हैं, जब हमारा मन करता है जब करते हैं, नहीं करता नहीं करते, जो भी मतलब हर चीज़ हम इंडिपेंडेंट हो चुके हैं। अब आर्टिकलशिप के लिए आपको बहुत जने मिल जाएंगे, पीछे जाएंगे, भाई तू Big4 में क्यों नहीं कर रहा, वो तो बहुत अच्छा है, सब चीज़ें हैं यार। उसको बोलो कि भाई मैं ट्राई कर चुका हूँ, अब मेरे से नहीं हो रहा, अगर तेरा डायरेक्ट रेफरेंस है करवा सकता है करवा दे, इंटरव्यू शेड्यूल करवा दे, मेरा इंटरव्यू क्रैक करने की जिम्मेवारी मेरी है, और वो तुरंत चुप हो जाएगा। क्योंकि यार हाथ में किसी का कुछ नहीं है, ये सब फालतू की बातें हैं। कॉलेज में जा रहे हो, दस जने खड़े हैं, बोल रहे हैं भाई तू Big4 Big4 Big4, यार Big4 में अगर एंट्री चाहिए मिल जाएगी, अब नहीं मिल रही तो बाद में मिल जाएगी। transfer case लिखे नहीं आते, transfer case accepted accepted, LinkedIn खोल के देखो तो। ये क्यों जिद पकड़ रखी है कि मेरे को अभी जाना है। एक लास्ट में आपको बताना चाहता हूँ कि थर्ड थर्टी डेज का जो Back date Registration होता है, होता है क्या, जैसे आप शायद मैं एग्जैक्ट नहीं हूँ, I believe that कि ट्वेंटी नाइन या थर्टी मई के आसपास आप, अ, ट्वेंटी नाइन थर्टी अप्रैल तक की डेट डाल सकते हैं। उसके लिए आप आज ही स्टैम्प पेपर ले लेना अपना। बट उसमें एक दिक्कत आती है कि आपका पार्टनर या फर्म अलाउ करेगा कि नहीं करेगा, तो उस चीज़ को थोड़ा देख के करना। और ये प्रोविजन प्लीज इमरजेंसी में अप्लाई करना। इमरजेंसी इन द सेंस आप समझ सकते हैं, आप काफ़ी मैच्योर हैं, क्योंकि अगर आप इस ब-, बैठे कि मैं Back date में चला जाऊंगा और बाय चांस कोई फर्म आपको नहीं मिली, कोई नहीं माना, आपके छः महीने के वाट लग जाएगी। और वो छः महीने कितने भारी पड़ सकते हैं वो आपको अच्छे तरीके से पता है। अब आप इतने मैच्योरिटी लेवल पे है गया। प्लीज गाइस आप अपने, क्योंकि देखो अब फर्म में जाने के बाद भी कोई हमें पुश नहीं करता कि भाई तू काम कर काम कर। जो जितना अच्छा काम करता है उसको इतने अच्छे एक्सपोजर मिलता रहता है, उतने अच्छे क्लाइंट्स मिलते रहते हैं। कहीं भी आपका कुछ भी लैक होता है तो आप तुरंत बैक आ जाते हैं। जरूरी नहीं है कि आपको ब्रांड नेम ही सब कुछ देगा, ब्रांड नेम आपका सिलेक्शन का चांस बढ़ा देता है। एट द एंड आपके इंटरव्यू मैटर करते हैं। अगर आप किसी टॉप फर्म से करते हैं, अगर आपका इंटरव्यू क्रैक नहीं होता देन भी कोई बेनिफिट नहीं है ना यार। तो उस चीज के लिए बोल रहा हूँ कि आप एक बार स्मॉल फर्म से इतना मत भागिए कि वो बिल्कुल ही कुछ नहीं है। बहुत जने स्मॉल फर्म्स क्या करेंगे, Big4 में आप देखोगे, अगर आप कोई भी कंसल्टेंट देखते हैं, मैनेजर देखते हैं, तो उनमें आपको मेजोरिटी में देखने को मिल जाएगा कि स्मॉल फर्म्स ही होती हैं, क्योंकि उन्होंने डाइवर्स एक्सपीरियंस होता है। अगर ऑडिट की फील्ड में आते हैं वो बाद में अच्छे तरीके से कर पाते हैं। एक स्मॉल फर्म से बंदा है, उसको इनकम टैक्स का पोर्टल चलाना आता है, उसको जीएसटी की चीजें आती हैं, सब चीजें आती हैं, वो प्रॉपर चीजों को एक्सेस कर पाता है। तो इस करके अपने प्लीज मैं आपको लास्ट टाइम एक बात बोलना चाह रहा हूँ, एक्सपोजर, फैमिली कंडीशन, इन सब चीजों को देख के मद्देनजर रखते हुए अपनी आर्टिकलशिप का प्लीज प्लान कर लीजिए। लास्ट डेट के भरोसे मत बैठिए। Okay guys, thank you.